मेरे लिए पर्सनली बहुत बड़ा अचीवमेंट इसलिए है क्योंकि मैं दो साल से बेस्ट एक्टर अवार्ड जीत रहा हूँ। जब भी ऐसा हुआ है कि Vanraj शाह ने कुछ अच्छा किया हो या कुछ अच्छा म, सोच रहा हो या कुछ अच्छा कर रहा हो किसी के लिए, तो लोग और ज़्यादा घबरा जाते हैं। उनको लगता है कि यार ये बहुत अच्छा बन रहा है, कुछ गड़बड़ करेगा। अगर मैं कोई चीज़ करता हूँ, अम, चार लोगों को अगर अच्छी लगेगी वो चीज़ तो एक इंसान को गलत भी लगेगी। That is what human nature is all about. Vanraj को लास्ट मिनट तक इस चीज़ से तकलीफ थी, बट उसके बाद उसने भी एक्सेप्ट कर लिया कि जो होना है वो हुआ। Anupamaa को चीट उसने किया डेफिनेटली, बट वो अनु-, Anupamaa से कभी भी प्यार नहीं करता था।
Sudhanshu ji, welcome to Fifafooz.
Thank you so much, thank you for having me.
और जिस तरीके का आपके कैरेक्टर को प्यार मिल रहा है, मतलब एक अलग ही ग्राफ है आपके कैरेक्टर का, क्या कहना चाहेंगे, क्या कुछ एक्सपीरियंस किया आपने over a period of
Experience तो अभी अच्छा हुआ जब आपने बोला कि आपके कैरेक्टर को बहुत प्यार मिल रहा है,
<laughs> यस।
बट, uh, फैक्ट यही है कि मैं जो मुझे, uh, जो Vanraj शाह के कैरेक्टर को जितना लोग शिद्दत से हेट करते हैं वही मेरे लिए प्यार है, क्योंकि अगर वो लोग मेरे कैरेक्टर को नापसंद नहीं करेंगे तो मुझे चिंता होने लगेगी कि यार ये मतलब मैं कुछ सही कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ। Uh, so for me it has been an incredible journey, क्योंकि मेरा पहला डेली शो है ये, और पहले डेली शो में इतनी सक्सेस पाना, uh, शो इतना सक्सेसफुल है हमारा, जो ग्लोबली सक्सेसफुल है हमारा show, all over the globe, all over the world people love it. Her age group प्यार करता है, छोटे दो साल के बच्चों से लेकर, अ, अस्सी, अ, नब्बे साल तक के लोग, अ, मैसेज करते हैं, अ, जो फैंस हैं इस शो के। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है because it cuts across all age groups. और, अ, एक मिडिल क्लास फैमिली की कहानी इतना रेजोनेट करती है, अ, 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 पूरी दुनिया से, ये हमारे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है। मेरे लिए पर्सनली बहुत बड़ा अचीवमेंट इसलिए है क्योंकि मैं दो साल से बेस्ट एक्टर अवार्ड जीत रहा हूँ, तो, अ, मुझे ऐसा लगता है कि God has been very very kind कि शायद मैंने, अ, मेरा पहला डेली शो, उसमें जो मेरी परफॉर्मेंस है वो लोगों को इस हद तक अच्छी लगी है कि, अ, अ, मुझे अवार्ड भी मिले और इतना प्यार भी मिला। अ, because daily show में बहुत मुश्किल होता है एक कैरेक्टर को सस्टेन करना लंबे समय के लिए, अ, और ख़ास तौर पे मेरे जैसा कैरेक्टर, because मेरा कैरेक्टर आसान नहीं है प्ले करना, because वो बहुत स्ट्रेट कैरेक्टर नहीं है जैसे आमतौर पे आप टेलीविज़न पे देखते हैं कि बड़े स्ट्रेट डेफिनेट कैरेक्टर्स होते हैं। मेरा कैरेक्टर बिल्कुल भी डेफिनेट नहीं है। From day one he is the most complicated, complexed, grey shades character, because, uh, वो कभी अच्छा हो जाता है, कभी बुरा हो जाता है, कभी गुस्सा हो जाता है, कभी शांत हो जाता है, कभी एकदम वल्नरेबल हो जाता है। और ज़्यादातर ऐसा होता है कि वो बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल, अ, बहुत अनप्रिडिक्टेबल जोन में रहता है, क्योंकि जब भी ऐसा हुआ है कि Vanraj शाह ने कुछ अच्छा किया हो या कुछ अच्छा, म, सोच रहा हो या कुछ अच्छा कर रहा हो किसी के लिए, तो लोग और ज़्यादा घबरा जाते हैं। उनको लगता है कि यार ये बहुत अच्छा बन रहा है, कुछ गड़बड़ करेगा। So that is the beauty of this character, that he is very very unpredictable and people are always on the edge, uh, you know when they are watching him. तो ये मेरे लिए बहुत, uh, बड़ा चैलेंज भी रहा है और मेरे लिए बहुत बड़ी ब्लेसिंग भी रही है।
एग्जैक्टली। अ, सुधांशु जी, आपसे जानना चाहूँगी कि, अ, थ्रू डीएम्स कैसे कैसे जब आपके कैरेक्टर you know जब चेंज होता है, उसके इंटेंशंस चेंज होते हैं, तो क्या कुछ आपको डीएम्स आते हैं और कैसे होता है, सरप्राइज होता है आपको देखने को?
बट डीएम्स तो बहुत सारे आते हैं, हज़ारों के हिसाब से आते हैं, बट उतना चेक कर पाना बहुत मुश्किल होता है। बट ज़्यादातर लोग, अ, अ, जो मुझे इंस्टाग्राम पे ख़ास तौर पे जो मैसेजेस आते हैं उसमें यही होता है कि, अ, you know, uh, how brilliant the performance is, और how I mean people even talk about scene to scene. कई बार बोलते हैं कि यार आपने उस सीन में कमाल कर दिया, उस सीन में रुला दिया, उस सीन में ऐसा कर दिया, उस सीन में आपने इतना अच्छा किया कि हम आपको हेट कर रहे थे, नफरत कर रहे थे, but we know you are doing such a great job that we actually believe what you are doing. तो इस तरह के मैसेजेस आते हैं जो बहुत बहुत जिनसे प्रोत्साहन मिलता है, बहुत इनकरेजमेंट मिलता है। और, अ, अ, मेरे लिए वो चीज़ बहुत इंस्पिरेशनल होती है, because मुझे मालूम है कि जब तक मैं ऐसा कर रहा हूँ तब तक मुझे इंस्पिरेशन है कि मैं और बेहतर करूँ और अच्छा करूँ, आगे जितना और मैं, अ, अपनी तरफ से बेटर परफॉर्म कर सकूँ, एग्जीक्यूट कर सकूँ सीन्स को, उतना, अ, मुझे प्यार मिलता रहेगा लोगों का।
जब आपको ये शो ऑफर हुआ था, आपने साइन किया था, तो आपने एक्सपेक्ट किया था कि मतलब, अ, प्यार तो मिलेगा, पर इतना प्यार मिलेगा कि टीआरपी की चार्ट में हमेशा नंबर वन पर ये शो रहेगा?
नहीं, ऐसा, अ, अ, ऐसा सोचा तो नहीं था। गट फीलिंग थी कि बहुत अच्छा चलेगा शो, अ, because मेरा पहला डेली शो था और मुझे सब्जेक्ट जब राजन ने सुनाया था तो मैंने बोला भाई ये करते हैं because मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। वहाँ से बात शुरू हुई थी। ये सोचा था कि हाँ यार अच्छा ही होगा जो भी होगा, बट कल्ट शो बन जाएगा, रेज हो जाएगा ग्लोबल, ये हमने कभी नहीं सोचा था। हर आदमी हालांकि, अ, जो चीज़ बनाने निकलता है वो यही सोच के निकलता है कि यार हमारा शो हिट हो जाए, हमारा फिल्म हिट हो जाए, हमारी ओटीटी शो हिट हो जाए, बट, अ, किस लेवल का हिट होगा ये प्रेडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। तो इस लेवल का प्रेडिक्शन तो हमने भी नहीं किया था, but I think God has been very very kind, uh, कि हम लोगों को, हम लोगों के ऊपर भगवान की इतनी कृपा हुई है।
Vanraj के कैरेक्टर ने सुधांशु कितना इन्फ्लुएंस किया क्या कुछ चेंजेस सुधा, सुधांशु में आए?
सुधांशु में चेंजेस तो नहीं आए, बट uh, सुधांशु ने अपने एक्सपीरियंसेस को डेफिनेटली एक्सप्लॉइट किया to enhance the character of Vanraj, because कोई भी एक्टर होता है, कोई भी इंसान होता है, वो अपने एक्सपीरियंसेस से वो बनता है जो बनता है। मैं ये मानता हूँ कि आज Sudhanshu Pandey जो भी है आज की डेट में, अगर लोग बोलते हैं यार Sudhanshu Pandey तू बहुत अच्छा आदमी है, तू अच्छा इंसान है, तो आज मुझे वो लोग जो बोलते हैं, जो मेरा वजूद है, वो शायद मेरे एक्सपीरियंसेस की वजह से, जो मेरी ज़िंदगी में मेरे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, जो अप्स एंड डाउन्स रहे हैं, जिनके थ्रू मैं निकल के आया हूँ, आज जहाँ पे खड़ा हूँ, शायद वही मेरी फाउंडेशन है, वही मेरा वजूद है। वही एक्सपीरियंसेस मैं अपने कैरेक्टर को प्ले करने में यूज़ करता हूँ, because like I said it's a very difficult character. ना पूरी तरह से ब्लैक है, ना पूरी तरह से वाइट है, ग्रे कैरेक्टर है और अनप्रिडिक्टेबल है। वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, बहुत कॉम्प्लेक्स है अपने दिमाग में वो, तभी इस तरह की हरकत करता है वो जिस तरह की करता है। तो हर एस्पेक्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए मैं अपने एक्सपीरियंसेस, पर्सनल एक्सपीरियंसेस को यूज़ करता हूँ। Uh, कहीं ना कहीं back of the head I know in my memory everything is there right from my childhood till now, जो भी होगा उन सब चीज़ों को कहीं ना कहीं मैं एक्सप्लॉइट uh, करता हूँ, यूज़ करता हूँ to be able to play this character. And probably that is why वो character I have been able to enhance it और take it to this level wherever it is today. Obviously the character has been written beautifully by the writers, because without writers तो एक्टर भी कुछ नहीं कर सकता है। तो first and the foremost, the foundation is laid by the writers and directors, and then comes my job. So I take it up from there, and I think, uh, this is what I have done till now, and I have been, uh, blessed with, uh, a good response for whatever I am doing.
Exactly. ये अभी जो ट्रैक चल रहा है, you know, Anupamaa की शादी, उनकी ये नई जिंदगी, और उसमें पहले आपका अगेंस्ट होना, फिर सपोर्ट में आना, तो आपको जब ये जब लिखा गया था, आपको बताया गया, तो व्हाट वाज योर रिएक्शन कि, अ, क्योंकि एक डर भी था कि ऑडियंस एक्सेप्ट करेगी कि नहीं, पर ऑडियंस ने दिल खोल के एक्सेप्ट किया और ये कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि सोसाइटी में भी एक वो चेंज दिखे।
जी जी नहीं, आ, आ, क्या है, हम कभी भी कोई भी चीज़ एकदम हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं हो सकती है। तो ज़्यादातर, अ, लोगों ने बहुत प्यार से एक्सेप्ट किया उस चीज़ को, कुछ लोगों को वो चीज़ अच्छी नहीं भी लगी, और वो होना ही है। अगर मैं कोई चीज़ करता हूँ, अ, चार लोगों को अगर अच्छी लगेगी वो चीज़, तो एक इंसान को गलत भी लगेगी। That is what human nature is all about.
ऑन द होल वो चीज़ लोगों ने एक्सेप्ट की बिकॉज वही हमारा टारगेट था कि हम लोग विमेन एम्पावरमेंट को और एक औरत को ट्रायम्फेंट दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो मुश्किल समय से, मुश्किल हालातों से गुजर के भी वो अपने पाँव पे खड़ी हो सकती है और इस उम्र में भी अपना एक पार्टनर चूज़ कर सकती है। तो ये ऐसी बहुत सारी औरतों को इंस्पायर करने के लिए है जो ये सोच के बैठी हैं कि अगर वो उनका एक रिश्ता टूटा इतने सालों का तो शायद उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। ऐसा नहीं है। They can also live their lives normally, have the freedom to choose another life partner, you know. तो वो सब चीज़ हमने बहुत ब्यूटीफुली एग्जीक्यूट की है शो में। और uh, जहाँ तक Vanraj का सवाल है, Vanraj लाइक I said कि शायद उन, उन लोगों में से था जो एक चार में से एक वो है जिनको ये चीज़ पसंद नहीं आएगी। तो Vanraj को वैसे ही बना के रखा गया, अ, और Vanraj को लास्ट मिनट तक इस चीज़ से तकलीफ़ थी, बट उसके बाद उसने भी एक्सेप्ट कर लिया कि जो होना है वो हुआ, अभी it's time to move on. और अब Vanraj शाह की फैमिली उसकी जिम्मेदारी है और अब Vanraj शाह ही अपनी फैमिली को संभालेगा।
एग्जैक्टली। अ, सुधांशु जी, अ, Vanraj की अगर मैं बात करूँ शो में तो फुल ऑफ एंगर, एटीट्यूड, एक अलग ईगो, ये वाला कैरेक्टर है। रियल लाइफ में सुधांशु कैसे हैं? क्योंकि रील्स तो हम देखते रहते हैं, उसमें एक अलग ही अंदाज नजर आता है आपका, लेकिन आप कितना बताना चाहेंगे जनता को?
नहीं, रियल लाइफ में, अ, अ, Sudhanshu Pandey और, अ, Vanraj शाह में कोई भी, अ, समानता नहीं है, एक को छोड़ के। वो एक समानता यह है कि Vanraj शाह, अ, जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ, Vanraj एज अ कैरेक्टर बहुत ही सॉलिड है, अ, उसकी फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग है। वो कुछ भी करे वो हालात से मजबूर होकर कर रहा है, पर बेसिक फैक्ट Vanraj शाह का यही है कि वो जो भी करता है वो अपनी फैमिली को ध्यान में रख के करता है। वो जो भी करना चाहता है वो अपने बच्चों के लिए करना चाहता है, अपने माँ-बाप के लिए करना चाहता है। आज भी वो जो भी कर रहा है वो सिर्फ यही सोच के कर रहा है कि मुझे मेरे बच्चों को खुश रखना है, मेरे माँ-बाप को खुश रखना है, उनको प्राउड फील कराना है और उनको सिक्योर करना है। उसका बेसिक, अ, मोटिवेशन शुरू से वही रहा है, अ, और कोई उसका दूसरा एजेंडा नहीं लाइफ में। He is got a very strong character as far as all this is concerned. Um, Anupamaa को चीट उसने किया डेफिनेटली, बट वो अनु-, Anupamaa से कभी भी प्यार नहीं करता था। Anupamaa के साथ उसकी शादी कैसे हुई ये हमने वेब सीरीज में दिखा दिया कि उसका दिल टूटा था, उसकी गर्लफ्रेंड जो थी जिससे वो प्यार करता था, शादी करना चाहता था, वो उसको डंप करके चली गई किसी अमीर लड़के से शादी करके।
और उसके बाद इसका दिल इतना टूट गया कि बापूजी ने जिससे बोला इसने हाँ आंख मूंद के हाँ कर दिया, तो Anupamaa से शादी हुई। Over a period of time obviously they had kids and whatever, उनके बीच में जो थोड़ा बहुत रिश्ता बना था वो था। बट जब वो कॉर्पोरेट उसमें सक्सेसफुल होता रहा, कहीं बीच में काव्या से उसकी मुलाकात हुई और काव्या से उसका एक इक्वेशन बना और काव्या से उसको प्यार हुआ। तो वो जेन्युइन जो प्यार था वो Vanraj को काव्या से हुआ, पहली गर्लफ्रेंड के बाद जेन्युइन प्यार हुआ। और, अ, उसके अलावा एक सीन में उसने बोला भी था कि मैंने आज तक आंख उठा के किसी और की तरफ नहीं देखा है, काव्या से मैंने जेन्युइनली प्यार किया था। तो ये बात वो बोलता है। तो इसलिए अगर आप देखो तो कैरेक्टर की फाउंडेशन बहुत स्ट्रांग है Vanraj की, और, अ, सुधांशु में और Vanraj में ये समानता है कि वो, अ, अ, जो भी करता है अपने परिवार को ध्यान में रख के करता है।
जी। अ, सुधांशु जी, इतने लंबे समय से शूटिंग सब कुछ चल रहा है, कैसी बॉन्डिंग हो गई है, चाहे वो राजन शाही हो या फिर डायरेक्टर या फिर कास्ट?
देखिए, मैं, अ, राजन शाही तो खैर राजन मेरा बहुत पुराना दोस्त है। अ, राजन जब डायरेक्टर, अ, अ, था, जब डायरेक्ट, डायरेक्शन कर रहा था, अ, अ, राजन भट्ट साहब, महेश भट्ट साहब प्रोड्यूस कर रहे थे। हम लोग इनफैक्ट कल ही परसों बात कर रहे थे इस बारे में कि यार इतने इतने समय से I was telling राजन, मैंने कहा राजन तू क्यों नहीं डायरेक्ट करता है, अ, you know एक आध एपिसोड, because इतना टाइम हो गया यार हम लोगों ने साथ में, अ, डायरेक्टर एक्टर की तरह हम लोगों ने काम नहीं किया। तो ही was also laughing, but, uh, Rajan is a very old friend of mine, तो मेरी बॉन्डिंग उसके साथ शुरू से अच्छी है। Rajan is a very very dear friend of mine, he is a great human being, absolutely, uh, uh, absolutely phenomenal human being, and, uh, very unlike, uh, uh, you know, a film person, you know, very, he's very real and very emotional and very, uh, very, very good man. Uh, बाकी सब लोगों के साथ क्योंकि इतने समय से काम किया है तो बॉन्डिंग बहुत स्ट्रांग है। हम लोग बहुत मज़े करते हैं, बहुत हंसते खेलते हैं, जोक्स बहुत क्रैक होते हैं और कुछ ना कुछ, uh, हंसना खेलना पूरा दिन चलता ही रहता है सेट पे, uh, तो मज़ा बहुत आता है, बॉन्डिंग बहुत अच्छी है हम लोग की।